आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ के हिस्ट्री के मैप्स के बारे में। मैप आपके एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं और बहुत ही आसान क्वेश्चन आते हैं मैप से, ठीक है। बहुत सारे बच्चे इसमें गलतियां कर देते हैं जहाँ से आपके एक दो तीन चार मार्क्स कट जाते हैं। तो ये एक तरह से आपके लिए फ्री के नंबर है, अगर आपने थोड़ी सी मेहनत करी तो आप पूरे नंबर ला सकते हैं। तो देखिए मैप आपको कराने वाला हूँ हिस्ट्री का आज पहला मैप, और आपको ध्यान से देखना है। देखिए आपका जो हिस्ट्री का पहला चैप्टर है वो है हड़प्पा सभ्यता पे। हड़प्पा सभ्यता वाला जो मैप है आपके चैप्टर का, इसमें से आपसे दो तीन चीज़ें हैं जो ज़्यादातर पूछी जाती हैं, लेकिन इस चैप्टर में हड़प्पा से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें आज तक पूछी गई है वो सारी की सारी मैं आपको मैप में कराने वाला हूँ। जैसे कि देखिए मैंने इन सबको अरेंज कर दिया है एक साथ। ये जितनी भी जगह आप पढ़ रहे हो, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, चौहंदड़ो, सूत सूतका, गेंडोर, बालाकोट, ये सारे के सारे कहाँ पे पढ़ते हैं? पाकिस्तान में पढ़ते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि पाकिस्तान में ये जो चार पांच जगह है ये मैप में किस जगह पे आता है। इसके बाद देखिए आप आगे बहुत सारी जगह है जो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ, जैसे ये धौलावीरा, लोथल, रंगपुर, नागेश नागेश्वर वगैरह ये गुजरात में पड़ता है, ठीक है, ये हरियाणा में पड़ता है, बनावली, rakhigardhi. और इसके बाद हम आते हैं kalibangan जो है राजस्थान में पड़ता है, manda जो है कश्मीर में पड़ता है। ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। चलिए मैं आपको ले चलता हूँ सीधा मैप पे। अब देखिए आपके सामने मैप है और यहाँ पे आपके सामने पाकिस्तान की कुछ जगह दे रखी है। अब आपको ये पता करना है भाई कि ये जो आपके सामने पांच दे रखी हैं, जैसे पहले नंबर पे मोहनजोदड़ो, दूसरे नंबर पे हड़प्पा, तीसरे पे चौहुंदड़ो, चौथे चौथे पे सूतकेंडकोर और पांचवें पे बालाकोट। ये जगह मैप में अगर इस तरीके से पॉइंट आ जाए तो आप कैसे करोगे? देखिए आपको याद कर लेना है ये बिल्कुल, जैसे ये जो लास्ट वाला है सूतकेंडकोर, जो कि फोर्थ नंबर पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये सबसे जो पाकिस्तान में जो सबसे एंड वाला पॉइंट आपको दिखाई देता है मैप में, ये आपका हो जाता है सूतकेंडकोर, ठीक है, ये आपको याद रखना है बिल्कुल। इसके बाद जो सबसे ऊपर का पॉइंट है यहाँ पे दिख रहा है, ये आपको टोटल पांच पॉइंट दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पे। जो सबसे ऊपर का पॉइंट है इसको मैं बोलूँगा हड़प्पा, ठीक है, और हड़प्पा के बाद यहाँ पर आता है मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो, ये आप याद रख सकते हैं। इसके बाद आप देखिए थोड़ा नीचे आके ये दो पॉइंट आपके सामने बच गए हैं, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ये आपका आएगा चौहुंदड़ो, और ये जो बच गया है पॉइंट ये आपका हो जाएगा बालाकोट, ठीक है। इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, इधर लिख देता हूँ नीचे बालाकोट। अब देखिए इसमें आपके आपसे पेपर में सबसे ज़्यादा क्या पूछा जाता है, आपसे हड़प्पा पूछा जाएगा, मोहनजोदड़ो पूछा जाएगा, चौहुंदड़ो पूछा जाएगा। ये तीन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये सूतगैंडकोर और बालाकोट आपसे पूछा तो जा सकता है, लेकिन ये कम पूछे जाते हैं, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट ये भी है, आप इसको याद रखें। तो आपके सामने मैंने ये भरने का प्रयास किया है, आप ध्यान से देख लो।
समझ लो कि सबसे ऊपर हड़प्पा, फिर मोहनजोदड़ो, फिर यहाँ पे सूतगेंडकोर, इधर की तरफ chahundaro और इसकी तरफ बालाकोट। आखिर आपको ये याद कैसे होगा? याद करने के लिए आपको क्या करना है, इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। ज़्यादा नहीं है, पा, पाकिस्तान में चार पांच जो जगह है इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ताकि आपके मैप में अगर इन पांच में से कोई भी जगह पूछ लें तो आप आराम से कर पाओ। अब देखिए जैसे ये पाकिस्तान का हो गया, नेक्स्ट आपके सामने करता हूँ मैं गुजरात के, क्योंकि गुजरात वाले जो हैं इसमें बहुत ज़्यादा आपसे पूछे जाते हैं। गुजरात में जैसे धौलावीरा हो जाएगा, लोथल हो जाएगा, रंगपुर हो जाएगा, नागेश्वर हो जाएगा। इसमें जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो आपसे पूछा जाता है पेपर में लोथल। अब आपके सामने देखिए, आपको पूरे भारत के मैप में ये पता होना चाहिए कि गुजरात कहाँ पर है। ये देखिए, ये जो आपके सामने ये स्टेट है जिसको मैं यहाँ पे बॉर्डर बना रहा हूँ, ये जो है ये क्या है, गुजरात है। अब गुजरात के अंदर आपके सामने मैंने चार पॉइंट रख दिए। अब इन चारों पॉइंटों को देखकर आपको पहचानना है कि भाई कौन सा स्थान कहाँ पर है। अगर आपने पहले से प्रैक्टिस कर रखी होगी तो आप आराम से कर दोगे, लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस नहीं करी है तो फिर आपको तब दिक्कत आने वाली है। देखिए यहाँ पे गुजरात में जो सबसे एंड वाला पॉइंट है, ये जिसको मैं यहाँ पे निशान लगा रहा हूँ, ये है नागेश्वर, ठीक है। अब ये आपको याद करना पड़ेगा, थोड़ा सा आप गूगल मैप भी सर्च कर सकते हो, ठीक है, तब आपको थोड़ा सा आसान लगेगा। इसके बाद अगर आप इधर ऊपर की तरफ आते हो, ये जो ऊपर आपको पॉइंट दिखाई देता है तो ये है धौलावीरा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ धौलावीरा। बस आप इसको वीडियो को बहुत ध्यान से देखते जाओ और समझते जाओ, धौलावीरा। अब नीचे की तरफ आते हैं तो भाई आपके सामने यहाँ पे लोथल दिखेगा और आपको क्या ऑप्शन बच गए हैं, लोथल और रंगपुर। ध्यान से देखिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप इसे अलग-अलग किताबों में देखेंगे तो ये पॉइंट आपको अलग-अलग किताबों में अलग-अलग जगह मिलेंगे, आप हो जाओगे कंफ्यूज। तो आपको कैसे समझना है, आप थोड़ा सा गूगल मैप कर सकते हो, या फिर जो आपकी बुक में दे रखा है, जैसे देखिए ये आपकी बुक में दे रखा है, यहाँ से भी आप अंदाजा लगा सकते हो। यहाँ पे जैसे यहाँ पे आ जाते हो ये गुजरात वाले हिस्से में, तो आपको यहाँ पे नागेश्वर दिखाई दे रहा है, ठीक है। ऊपर की साइड आपको धोलावीरा ही दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको लोथल दिखाई दे रहा है और यहाँ पे आपको रंगपुर। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पे पहचानना है। जो मैंने आप, आपके सामने पॉइंट बनाए, ये आपका हो जाएगा यहाँ पे लोथल, ठीक है, इसको मैं लोथल लिख देता हूँ, और ये वाला जो हो जाएगा ये हो जाएगा रंगपुर। तो इस तरीके से आपको समझना है। ये वाला जो मैप है आपकी बुक में, ये पुराना मैप, ये आपको समझने में दिक्कत आती होगी और शायद समझ में ना आता हो, लेकिन आप यहाँ से थोड़ा अंदाजा लगा सकते हो, ठीक है। अगर आप अंदाजा लगाओगे, आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस है तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा। अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है जरा भी तो आप इसको नहीं समझ पाओगे इस पुराने मैप को। इसीलिए मैंने आपके सामने पुराने मैप पे नहीं बल्कि नए मैप में आपको ये बताया है। तो ये हो जाएगा आपके लिए गुजरात का। पाकिस्तान के बता दिए चार पाँच, गुजरात के। अब इसके बाद चलते हैं हम हरियाणा। हरियाणा आपको स्टेट पता होना चाहिए। देखिए ये जो है ये स्टेट, ये हरियाणा है। मैं इसको कलर कर देता हूँ रेड, आप देख पा रहे हैं ये हरियाणा है, छोटा सा स्टेट आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। इसके पड़ोस में इधर आपको राजस्थान दिख रहा है, दूसरी तरफ आपको उत्तर प्रदेश दिख रहा है, ऊपर की तरफ आपको पंजाब दिखेगा, ठीक है। तो आप ये सारी चीज़ें समझ गए। अब आपको यहाँ पे दो जो स्थान है ये बहुत महत्वपूर्ण है, आपसे ये इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जाता है। तो देखिए ये हरियाणा में मैंने यहाँ पे दो पॉइंट रख दिए हैं, एक ये है और एक ये। जो पहला पॉइंट है ये आपका बनावली हो जाएगा और जो इधर वाला पॉइंट है ये आपका हो जाएगा rakhigardhi, ठीक है। ये कौन सा पॉइंट हो जाएगा आपका, rakhigardhi.
तो ये आपको याद रखना है, ये आपका rakhigardhi हो जाएगा। तो ये इस तरीके से ये आपका हो जाएगा हरियाणा का। इसके बाद हम चलते हैं, ये kalibangan बहुत पूछा जाता है। देखिए राजस्थान का एक ही इंपॉर्टेंट है आपके पेपर में जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है राजस्थान का, वो kalibangan है। अब देखिए, अब आपके सामने राजस्थान स्टेट है, अब यहाँ पे आपको बिल्कुल कंफ्यूजन ही नहीं होगी। दिक्कत वहाँ पे होती है जहाँ पे बहुत सारे होते हैं, जैसे पाकिस्तान में चार पाँच स्थान है आपको दिक्कत होगी, गुजरात के चार पाँच स्थान है वहाँ पे आपको दिक्कत होगी, लेकिन राजस्थान वाले में अगर राजस्थान में आपके पेपर में कहीं पर भी पॉइंट हो, कई बार एक चीज़ ये भी ध्यान रखना कि पेपर जो आपके मैप आता है पेपर में, उसमें जो पॉइंट होता है वो गलत जगह पे दे रखा होता है, ऊपर नीचे दे रखा होता है। मान लो यहाँ पे kalibangan है तो हो सकता है वो आपको यहाँ दे रखा हो, तो वहां से आपको कंफ्यूजन हो जाएगी। लेकिन अगर आप समझोगे कि भाई राजस्थान में एक ही जगह थी kalibangan महत्वपूर्ण, तो आप उसे पॉइंट को लगा दोगे, कोई दिक्कत नहीं है, ये आपके लिए kalibangan हो जाएगा। और manda जो है ये था कश्मीर में, ठीक है, सबसे ऊपरी पॉइंट था हड़प्पा सभ्यता का, तो सबसे ऊपरी कश्मीर में जहां पे भी आपको पॉइंट दिखे आप वहां पे लिख सकते हो manda, ठीक है, तो ये आपके लिए manda हो जाएगा। और इस तरीके से आप यहाँ मैप भी देख सकते हो। देखो यहाँ पे भी आपको समझ में आ जाएगा, ये मैंने आपकी एनसीईआरटी की किताब से लिया है, यहाँ पे भी समझा देता हूँ मैं आपको। आ, एक बार इसको इरेज करते हैं। देखिए ये manda आपको सबसे ऊपर दिख रहा है कश्मीर में, इसके बाद नीचे आते हो हड़प्पा, ठीक है, पाकिस्तान में, और हड़प्पा से आप इधर आओगे तो आपको यहाँ पे mohanjodaro, क्योंकि ये बड़ा है, जूम कर रखी है मैंने इमेज इसलिए आपको ज़्यादा दिख रहा है, लेकिन जो मैंने वहाँ पे मैप दिखाया वहाँ पे छोटी सी इमेज दिखाई है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे बालाकोट, यहाँ पे सूत कैंट जो मैंने आपको बताया था। गुजरात में आओगे तो इधर, पाकिस्तान में इधर की तरफ chahundaro, ऊपर आओगे कोट दीजी, कोट दीजी मैंने आपको बताया नहीं है क्योंकि पेपर में ज़्यादातर पूछा नहीं जाता इसलिए, लेकिन आप इसे भी याद रख सकते हैं। गुजरात साइड में आओगे तो धौलावीरा आपको ऊपर दिखेगा, नीचे कोने में इस कोने में nageshwar दिखेगा, यहीं lothal और rangpur आपको आसपास दिख रहे हैं, तो आपको ये समझने हैं, ठीक है। राजस्थान में kalibangan आपको यहाँ पे दिख जाएगा, और बनावली इधर है, rakhigardhi इधर है, ये आपको दोनों मैंने अभी बता दिए। यहाँ पे आपको समझने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, बट इस तरीके से समझोगे तो आपको जरा भी प्रॉब्लम नहीं होगी। I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। और पहले चैप्टर में से देखिए मैंने जितने भी आपको ये स्थान बताए ना चैप्टर वन में से, इससे बाहर आपके पेपर में कुछ नहीं आता है। ये आठ दस बारह है बताए हैं यहाँ पे, इससे बाहर नहीं आता, तो आपको ये बिल्कुल याद कर लेने, ठीक है, अच्छे तरीके से याद कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा वीडियो लगा आपको कमेंट करके बताएं, और कमेंट करें, फिर मैं आपकी कमेंट के हिसाब से आपको जल्दी जल्दी सारे मैप करा दूंगा, ठीक है, कमेंट में ज़रूर बताएं।